आप सभी लोग ठीक होंगे और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले IRCTC के स्टॉक प्राइस के बारे में थोड़ी सी कोशिश करेंगे जानने की मार्किट कौन से स्ट्रॉंग सपोर्ट और स्ट्रॉंग रेजिस्टेंस के साथ आज मार्किट ने ट्रेट किया और कुछ स्ट्रॉंग सपोर्ट और रेजिस्टेंस डिसकस करने की कोशिश करेंगे कल के लिए के मार्किट किस तरीके से बिहेफ कर सकता है, उमीद है वीडियो आपको पसंद आएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कीजेगा, दोस्तों आज ब्रास देखे, market थोड़ा सा गर देखे जाये, तो थोड़ा सा gap-up open, इतना ज़ più nostalgia गया फोप नहीं था, लेकिन gap-up open दिया, green candle से market open वहा憂ँ है, और green candle के बाद में market ने एक बहुत ही बड़ा red candle बनाया, और ये एक minute के time frame के मैं बात कर रहां एक minute के time frame पे मैंने बात करिए जो भी मैं आपको बता रहो एक minute के time frame पे है ठीक है ऐसा लग रहा था इस वाले support के इस वाले resistance के पास आप देखे आप 606 के आसपास का जो level था ये strong support के रूप में market में काम किया ठीक है उसके बाद में market अब देखेंगे तो यहाँ पर एक नए strong पास गया और थोड़ी देर मांकेट ने सस्टेन किया और थोड़ी देर कितनी देर है आप यह देखे इस वाले पॉइंट से लेकर कि अगर मांकेट के अगर बात किरी जाए इस वाले कैंडल से अगर बात किरी जाए तो यहां से आप देखे एक बार दुबारा से इसी जगा पर सपोर्ट लिया मांकेट ने ठीक है इसी जगा पर सपोर्ट ले रहा था जो कि एक लेवल था मांकेट में जो सब्सक्राइब आपको बात किरी जाए मांकेट फिर उस तरीके से थोड़ा साइडवेस था दुबारा से इस जगा पर आने की कोशिश करी अब बात करते कि मांकेट कल किस तरीके से बिहेव क पर सकता है ठीक है मांकेट के अंदर अभी देखे यहां पे हमें ना सेलर और बायर दोनों नजर आ रहे हैं इस जगा पे मांकेट के अंदर में सेलर भी नजर आ रहे हैं बायर भी नजर आ रहे हैं दोनों ही नजर आ रहे हैं जो लोग खरीद के गए एक्सपाइरी के लिए जो sell करके गए expiry के लिए उसके accordingly market अगर देखा जाए तो market के अंदर थोड़ा सा gap up opening हमें देखने को मिल सकता है और gap up opening होते ही market इस तरीके से ऐसे नहीं भग जाएगा इस वाले level के लिए नहीं market थोड़ा सा retest करेगा definitely इस वाले level के आसपास retest कर सकता है और retest करने के बाद दुबारा से market जाएगा इस वाले level तलग जो की 640 का level है 640 का एक strong support market के अंदर नजर आ रहा है अगर market अगर इसको cross करता तो 660 यारी 20 points उपर दुबारा से जाएगा उसके accordingly market यहाँ पे 660 के level को जरूर से touch कर सकता है अगर market थोड़ा सा नीचे की तरफ आता है तो एक strong support जो की market के अंदर अभी है वो है 618 के आसपास का level यह एक strong support के रूप में काम कर रहा है और उसके बाद अगर बात करी जाए तो 606 के रूप में market 606 का एक strong support यहाँ पे बना रहा है अगर इसको भी breakout करता है तो definitely market 600-590 के level तलग जाने की कोशिस कर सकता है अगर market के अंदर bearish momentum देखने को मिलता है अगर bullish momentum आएगा तो definitely market definitely काफी अच्छा यहाँ पे target देकर की जाएगा अगर आपने IRCTC के अंदर थोड़ा सा देखा होगा अगर इसको अगर आपने देखा है ठीक है उसके according लिए अगर बात करी जाए तो market आप यहाँ पे देखे जो लोग कई सारे लोग मुझे बताते के सर आप हमारे लिए trade कर लीजी आप हमारे लिए काम कर लीजी नइ देखे यह video जाए अगर बात की जाए तो market के accordingly बात करेंगे तो सारा का सारा आपको खुँज समझाएगा के कौँ और यह वीडियो बना इगे अगर आप देखते हैं अगर आप profit करते हैं अगर आपको loss होता है तो उसकी पूरी की पूरी liability या responsibility आपकी होते हैं हमारी नहीं होती है ठीक है ना और आप हमें बता सकते हैं इंडिया में कौन सी जगा से आप इस वीडियो को देख रहे हैं ताकि हमें exactly पता चल सके हम इंडिय एक अच्छा टिकेट अच्छा profitable momentum आप capture कर पाएंगे अगर आप paper trading करते हैं तो definitely जैहिंद वंदे मात्रम